हेलो दोस्तों, आप भी Android यूज़र हो, आप भी Android फ़ोन यूज़ करते हो तो आप मेरे फ़ोन में अभी देख लो कि मैंने चार्जिंग पे फ़ोन लगाया और कैसे ये Animation, charging Animation आ रहा है। मेरे फ़ोन में दोस्तों ये सिस्टम नहीं दिया हुआ है, मैंने ये ऐप डाउनलोड करके मैंने Animation लगाया है। दोस्तों आप नया फ़ोन यूज़ करो या फिर पुराना फ़ोन यूज़ करो, आप कोई भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इस तरह charging Animation अपने किसी भी डिवाइस में, किसी भी दोस्तों फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों बताता हूँ मैं कैसे ये सेटिंग्स करना है ऐप को और कौन सा है ये ऐप। तो चलिए दोस्तों जानते हैं आगे। वीडियो शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो knowledge GuruJi. तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में चले जाना है और ये ऐप जो दिख रहा है आपको लास्ट वाला, ये ऐप, इसको डाउनलोड कर लेना, ठीक है। ये ऐप आपको डाउनलोड कर लेना अपने प्ले स्टोर से। नाम एक बार फिर से आप देख लो, मैं एक बार पास से दिखा देता हूँ, ठीक है। ट्रू ए एम पी एस इसका नाम है। आपको ये प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। आप इस तरह ओपन कर लेना। आपको यहाँ सर्विस पे क्लिक करना। दोस्तों सेटिंग जो मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान से सेम सेटिंग आप फॉलो करिएगा। अगर फॉलो आप सेम सेटिंग नहीं करोगे तो आपका charging Animation जो है वो काम नहीं करेगा। इसके लिए मैं जो जो सेटिंग्स बता रहा हूँ इस फ़ोन में सेम उसी तरह आप करिएगा, ठीक है। जब आप दोस्तों ऑन करोगे तो आपको कुछ परमिशन मांगेगा, तो आपको जो परमिशन है वो अलाउ कर देना है। आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपके फ़ोन को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। आपको जो भी परमिशन मांगेगा आपको सिर्फ अलाउ कर देना, ठीक है। यहाँ पे ये ऑफ रहेगा, आपको यहाँ से ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे अगर फिंगरप्रिंट आप लगाना चाहते हो तो लगा लेना, वरना कोई बात नहीं। आपको यहाँ पे क्लॉक वाले इस पे टिक कर देना है और टाइम टू चार्ज इस पे आपको टिक कर देना, ठीक है। और दोस्तों यहाँ से फिर आपको चार्जिंग टाइप पे क्लिक करना है, आप लेकिन आप बहुत पे ही छोड़ देना इस पर, ठीक है। और यहाँ पे और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको चाहिए बैटरी लेवल अलर्ट कि अगर बैटरी जो है फुल चार्ज हो जाएगा तो क्या अलर्ट करेगा, तो यहाँ से आप बैटरी का सेट कर सकते हो। मेरा जो मैंने सेट किया है नब्बे परसेंट मेरा बैटरी जो है वो अगर चार्ज हो जाएगा तो मेरा फ़ोन जो है वो अलार्म बजना चालू हो जाएगा। ब्राइटनेस मोड पे आपको ऑटोमेटिक पे सेट टिक कर देना है, ठीक है। और कुछ नहीं करना है, यहाँ से सीधे आपको बैक चले जाना है। Animation में दोस्तों ध्यान दीजिए, Animation में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे चार्जिंग स्टाइल का ऑप्शन दिखेगा, ठीक। यहाँ पर आपको कई सारे चार्जिंग इफेक्ट दिखने वाले हैं, कई सारे डिज़ाइन है जो आप अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पे जब आप पहली बार यूज़ करोगे, जबकि फ़ोन में जो है ऐड शो करेगा, तो आपको दोस्तों ये ऐड जो है वो देख लेना है, सिर्फ तीस सेकेंड का ऐड होगा, उसको आपको देख लेना, पर फिर उसके बाद बाकी जो एनिमेशन है ये आपको फ्री हो जाएगा। आप कोई भी एनिमेशन फिर फ्री में यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सिर्फ आपको ऐड देखना है, आप ऐड देख लीजिएगा, फिर यहाँ से स्किप कर दीजिएगा, आप फिर कोई भी charging Animation यूज कर सकते हो। ओके दोस्तों, मैं ये लगा के सेव कर देता हूँ, आपको सेव कर देना है। यहाँ पे फिर सब आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे बबल्स पे क्लिक करके छोड़ देना है। बाकी ये दोनों ऑप्शन दोस्तों छोड़ देना, ये बाय डिफ़ॉल्ट सेट रहता है। अगर आपको कलर चेंज करना है तो यहाँ यहाँ से आप कलर भी चेंज कर सकते हो, अगर आपको चेंज करना होगा तो यहाँ से कस्टम कलर में जाके, ठीक है। और नहीं तो बाय डिफ़ॉल्ट इसको छोड़ देना। फिर वापस से बैक चले जाना, यहाँ नोटिफिकेशन पर दोस्तों क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से नोटिफिकेशन आपका ऑफ रहेगा, इसको ऑन कर लेना आप, ठीक है। और बाकी और कोई सेटिंग इसमें आपको नहीं करना है, अगर नहीं होगा तो बैक चले जाना, कोई बात नहीं। यहाँ से वेदर में आप जाओगे, अगर आपको चार्जिंग इन्फॉर्मेशन में अगर वेदर का भी अगर चाहिए तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, नहीं तो छोड़ देना दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ गेस्चर पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों कुछ ऑप्शन शो होते हैं, अगर आपको यूज़ करना होगा तो आप यूज़ कर सकते हो। मैं सिर्फ डबल टैप का ऑप्शन यूज़ करता हूँ ताकि मैं फ़ोन को जब डबल टैप करूँगा, स्क्रीन ऑफ जब रहेगा तो स्क्रीन मेरा ऑन हो जाएगा। बाकी और सेटिंग्स दोस्तों कुछ भी नहीं करना। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, फिर से एनिमेशन स्टाइल चेंज करके एक बार दिखा देता हूँ कि काम कर रहा है या नहीं कर रहा है दोस्तों। मैंने ये एनिमेशन लगाया और यहाँ से इसको मैं सेव कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ से देख लीजिए दोस्तों, वही ऐड आ गया है। आपको बस कुछ नहीं करना है, यहाँ पे व्यू ऐड पे क्लिक करना है। मेरा अभी नेट ऑन नहीं है, मैं नेट ऑन करके आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ से मैं सेव करूँगा, यहाँ से व्यू ऐड पे सिर्फ दोस्तों आपको ऐड देखना, बाकी कुछ भी नहीं करना है। कुछ सेकंड का ऐड रहेगा, वो सिर्फ चलेगा, आपको वो देख कर फिर वापस से क्रॉस का निशान यहाँ देखिए, आपको वीडियो स्किप कर देना है, ठीक है। यहाँ से आप स्किप कर दीजिए। ओके दोस्तों, स्किप करने के बाद यहाँ पे चार्जिंग स्टाइल आप देखोगे, मेरा जो है ये सेव का ऑप्शन आ गया, देख लीजिए सक्सेसफुली सेव हो गया है दोस्तों। अब मैं आपको चार्जिंग पे लगा के एक बार चेक करा देता हूँ कि ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है दोस्तों। बिल्कुल ये ऐप काम करता है, आप कोई भी फ़ोन में यूज़ कर सकते हो दोस्तों। देखिए मैंने चार्जिंग पे अपना फ़ोन लगा दिया, एक बार मैं ऑफ़ कर देता हूँ अपना। दोस्तों मैं एक बार फ़ोन ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने जो charging Animation वहाँ सेट किया था वो सक्सेसफुली लग गया है। आप, आप देख सकते हो यहाँ पे वो आपको कोई नोटिफिकेशन आएगा तो यहाँ का मैसेज भी आपको शो करेगा चार्जिंग, charging Animation पे, ठीक है। आप देख लीजिए दोस्तों, ये प्रॉपरली काम कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है ऐप में।
और दोस्तों आप किसी भी डिवाइस में यूज़ कर सकते हो, आपका फ़ोन नया हो या फिर पुराना हो, आपके फ़ोन में चार एनिमे charging animation support करता हो या फिर ना करता हो, आप उसमें भी इसको यूज़ कर सकते हो दोस्तों। बस खाली ये इसी ऐप को आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद ये देखिए दोस्तों ऐप है, डाउनलोड करने के बाद आपको बस खाली यही सेटिंग्स करना है जो मैंने बताया है। अब अपने फ़ोन में भी आप इसको दोस्तों यूज़ कर सकते हो। एक बार मैं फिर से लॉक करके दिखा देता हूँ। देख लीजिए दोस्तों ये बिल्कुल काम कर रहा है, मैंने ऑन करके आपको दिखा दिया, ये प्रॉपरली काम करता है, आप इसको यूज़ कर सकते हो दोस्तों। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और हाँ दोस्तों चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों। धन्यवाद।